आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, यहाँ पर मुझे प्रश्न में दिया गया है, दिए गए चित्र में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो छायांकित भाग यानी कि ये जो ये वाला पोर्शन है, ये जो काले से दिखाया गया है, ये देखिए इसका मुझे क्षेत्रफल चाहिए, ठीक है। तो देखिए हम निकालते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूँ इस प्रश्न को करने के लिए, ये एक पूरा वृत्त था और मुझे इसमें से ये वाला एरिया जो मैं लाल से आपको दिखा रहा हूँ, ये वाला क्षेत्रफल का एरिया का मुझे क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है, इस भाग का। तो देखिए ये अगर कहूँ कि ये भाग अगर मैं इसको वृत्त को दो भागों में बांट दूं तो ये ऊपर वाला भाग क्या हो जाएगा, अर्धवृत्त हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, अर्धवृत्त, ठीक है। अगर मैं इसका क्षेत्रफल निकाल लूँ और फिर ये जो ये जो मेरा क्षेत्र, ये त्रिभुज है जिसको मैं हरे से दिखा रहा हूँ, इसका क्षेत्रफल माइनस कर दूं, घटा दूं, तो मुझे ये जो छायांकित भाग है उसका क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो देखिए हम यही करते हैं। तो देखिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। त्रिभुज ये वाला है जो जिसको मैंने हरे पेन से लिखा है, हरे पेन से दिखा रखा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से ये क्या आएगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल मुझे निकालना था। तो देखिए इस क्षेत्रफल को मैंने ए से लिख लिया है, ठीक है। और अर्धवृत्त के क्षेत्रफल को देखिए हम किससे लिखेंगे, ए सी से लिखेंगे, और त्रिभुज के क्षेत्रफल को मैं ए डी से लिख रहा हूँ। तो देखिए ये वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, अगर मैं कहूँ अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये भुजा अगर मैं कहूँ, ये लंबाई कितनी है, ये ए है, ये मुझे दे रखा है, ये ए है, तो ये क्या होगा, ये भी ए होगा, ठीक है। तो देखिए वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, तो अर्धवृत्त का कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर बटे दो, पाई आर स्क्वायर बटे दो। आर यहाँ पर क्या होती थी, त्रिज्या होती थी। अगर मैं त्रिभुज का क्षेत्रफल की बात करूँ तो ये क्या होता है, एक बटे दो लंबाई गुणे ऊंचाई। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये त्रिभुज है, तो ये देखिए ये लंबाई है, ये कितनी लंबाई हो जाएगी, देखिए तो ये लंबाई अगर मैं कहूँ ये ए है तो ये कितनी हो जाएगी, दो ए हो जाएगी, दो ए गुणे ऊंचाई, ऊंचाई कितनी है ए, तो ए, तो देखिए आर यहाँ पर, आर बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा ए, तो लिख लेता हूँ पाई ए स्क्वायर बटे दो माइनस एक बटे दो ये था, और ये, ये कितना हो जाएगा गुणे दो ए, दो ए स्क्वायर, ठीक है, दो ए का वर्ग। तो देखिए ये कितना हो जाएगा, अगर मैं पाई बटे दो ए का वर्ग माइनस ये कर दूँ, दो से दो को काट देता हूँ तो ये क्या आ जाएगा, ए का वर्ग आ जाएगा। अब देखिए ए के वर्ग को मैं बाहर ले लेता हूँ तो ये क्या आ जाएगा, पाई बाई पाई बटे दो माइनस एक, ठीक है। अब इसको अगर मैं देखूं तो ये मेरा ये एरिया आ चुका है, यानी कि क्षेत्रफल आ चुका है छायांकित भाग का। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर सी मेरा यहाँ पर सही उत्तर है। ए का वर्ग गुणे पाई बटे दो माइनस एक, ये क्या होगा और इसकी इकाई क्या होगी? देखिए तो स्क्वायर यूनिट मैं लिख सकता हूँ, स्क्वायर यूनिट या फिर वर्ग यूनिट, ठीक है, वर्ग इकाई, इसको मैं वर्ग इकाई भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा यहाँ पर सही उत्तर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।